subscribe नहीं करोगे तो मुझसे कैसे मिलोगे?
Hi everyone, welcome back my channel Vineeta Maurya Apni Rasoi. आज मैं आपके साथ बहुत ही कूल रिफ्रेशिंग AppleShack की रेसिपी को शेयर करने वाली हूँ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं इस AppleShack को बनाना।
AppleShack बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो एप्पल ले रखे हैं, एक गिलास फुल क्रीम दूध, चार से पाँच चम्मच शुगर, दो इलायची खुशबू के लिए। इतनी सामग्री हमें चाहिए इस AppleShack को बनाने के लिए। सबसे पहले तो हम चीनी और इलायची को पीस लेते हैं साथ में, फिर उसके बाद हम एप्पल के छिलके उतार कर उसे भी काट लेंगे। चीनी और इलायची का मैंने फाइन पाउडर तैयार कर लिया है। अब हम एप्पल के छिलके उतार कर उसे भी काट लेते हैं। हम ये एक एप्पल लेंगे और इसे हम नाइफ की हेल्प से इस तरह से दो भाग में काट लेंगे। अब हम फिर से इसके दो भाग करेंगे इस तरह से। एप्पल को मैंने पहले ही धुल लिया था काटने के पहले। आप एप्पल को पहले से काट कर बिल्कुल मत रखिएगा, नहीं तो एप्पल काला पड़ जाएगा और शेक अच्छा नहीं बनेगा। जब हमें शेक बनाना हो तभी हम एप्पल को काटेंगे और शेक बनाएंगे। अब हम एप्पल के इस तरह से देखिए पतले छिलके उतारेंगे। हमने यहाँ पर सारे एप्पल काट लिए हैं और इसको इस तरह से देखिए पीस में काट कर मैंने रख लिया है। अब हम AppleShack बनाना शुरू करेंगे। हम ये ब्लेंडर जार लेंगे और जार में हम डाल देंगे ये कटे हुए एप्पल के पीस इस तरह से। हम एक बार में सारा एप्पल डाल देंगे ब्लेंडर जार में। जो बच्चे दूध नहीं पीते हैं, एप्पल नहीं खाते हैं, आप उन्हें इस तरह से Apple Milkshake दीजिए बनाकर, बच्चे बहुत ही मज़े से इसे पिएंगे। जार में हमने सेब को डाल दिया है। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं फुल क्रीम एक गिलास दूध। दूध को डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे पिसी हुई चीनी और इलायची का पाउडर जो हमने पीस कर रखा हुआ पहले से। आप चाहें तो इसमें खड़ी चीनी भी डाल सकते हैं, पर मुझे इलायची को पीसना था इसलिए मैंने चीनी और इलायची को साथ में ही पीस लिया है। चीनी की मात्रा आपके टेस्ट के अनुसार रहेगी, जैसा मीठा आप पसंद करते हो, क्योंकि सेब भी हमारा मीठा है इसलिए आप चीनी अपने अनुसार डालिएगा जितना मीठा आप पसंद करते हो। जार में सारी चीज़ों को डालने के बाद इसे हम ढक्कन लगाकर पाँच मिनट तक अच्छे से ब्लेंड करेंगे। और ये देखिए मैंने इसे पाँच मिनट तक अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। बहुत बढ़िया शेक बना है। हमें इसी तरह का शेक चाहिए। देखिए इसमें कितना बढ़िया झाग आया है। अब इसे हम कांच के ग्लास में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। हम ये दो कांच के ग्लास लेंगे, इसमें हम शेक को ट्रांसफ़र करेंगे। इसी तरह से हम दूसरी ग्लास में भी शेक को ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये AppleShack बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी होता है।
शेक को मैंने दोनों ग्लास में सर्व कर लिया है। इसको और सुपर टेस्टी बनाने के लिए मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ आइसक्रीम। मैंने यहाँ पर Butterscotch Ice cream ली है, आप कोई भी आइसक्रीम ले सकते हैं। ये आइसक्रीम मैंने घर पर ही बनाई थी, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है इस वीडियो के अंत में, आप वहाँ पर जाकर इस वीडियो को देख सकते हैं। अब मैं इसको गार्निश कर रही हूँ पिस्ता के दानों से, सूखे बादाम और सूखी गुलाब की पंखुड़ियों से। और ये देखिए मैंने इसको गार्निश कर दिया है। अब मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ थोड़ा सा सूखी गुलाब की पंखुड़ियाँ। और ये हमारा बहुत ही super tasty refreshing cool apple shake बनके तैयार हो गया है पीने के लिए। बहुत ही टेस्टी शेक बना है। आप इस तरह से एप्पल शेक को घर पे बनाइए और इन्जॉय करिए एप्पल शेक के साथ इन गर्मियों में, और अपने एक्सपीरियंस मेरे कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिए। साथ ही मेरे second channel Prayag street food को भी subscribe करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मैं फिर से मिलती हूँ इसी तरह से अपनी एक नई वीडियो के साथ। Thank you.